हेलो जय हिंद दोस्तों, मैं राहुल सिंह, Rahul WiFi Study में आपका बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करता हूं। फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग जूनियर असिस्टेंट एग्जाम 2019, जैसा कि आप लोग जानते हैं, आगामी आने वाले 15 दिनों में आपका आयोजित किया जाएगा अकॉर्डिंग टू UPSSSC कैलेंडर। तो मित्रों, इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए कि मात्र आपके लिए 14 से 15 दिन और बचे हैं, इस बीच आपका एग्जाम कराया जाएगा। अब इन 15 दिनों में जो बचे हुए हैं, अब आप कितना ज़्यादा अपने आप को तैयार कर पाओगे वो केवल और केवल प्रैक्टिस के माध्यम से। पढ़ने का मैं ये नहीं कह रहा हूँ पढ़ने के दिन चले गए, लेकिन आप मैक्सिमम जो है प्रैक्टिस सेट को जो है सॉल्व करिए। जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे उतना ज़्यादा अपने आप को एग्जाम हॉल में आप सहज महसूस करेंगे और अपना 100% एग्जाम में दे पाएंगे। तो अब आप लोगों के लिए हम हिंदी और जीएस, जैसा कि हमने आपको बताया था कि मैं हिंदी और जीएस की आपको लगातार जो है प्रैक्टिस सेट अवेलेबल कराऊंगा विभिन्न जो है बुक सेट से, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट साबित होने के चांसेस हैं। तो फ्रेंड्स, मैं ज़्यादा बातें आपसे करूंगा नहीं। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकॉन की घंटी प्रेस कर लें, ताकि ऐसे तमाम महत्वपूर्ण प्रैक्टिस सेट जो आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हो, आप तक सीधे आपके मोबाइल हैंडसेट पर Rahul WiFi Study चैनल के माध्यम से खबर पहुंचाई जा सके। तो चलिए बढ़ते हैं हम क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं पहला क्वेश्चन आपके हिंदी सेक्शन से आज कौन सा क्वेश्चन है। आज जो क्वेश्चन है आपके लिए वो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से है, है ना। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से क्वेश्चन है आप। अब पहला क्वेश्चन है ऑन स्क्रीन आप देख सकते हैं, जिस पर हमला ना किया गया हो इस वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा। क्वेश्चन है, जिस पर हमला ना किया गया हो इस वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा, तो क्या होगा? अनाक्रांत, है ना। ऑप्शन नंबर डी अनाक्रांत इज द राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आ गया आपकी स्क्रीन पर फ्रेंड्स, यहाँ से आप देख सकते हैं। जो बहुत मंद गति से कार्य करता हो, है ना, जो बहुत ही मंद गति से कार्य करता हो उसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो क्या होगा देख लीजिएगा। ये क्वेश्चन जो है आपके लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट है फ्रेंड, आप बड़े ही इत्मीनान से सीरियसली तरीके से क्वेश्चन को लीजिएगा, क्योंकि एग्जाम एक बार जब गड़बड़ हो जाता है तो फिर सोचने से कुछ होने वाला नहीं है। मैं ज़्यादा नहीं कुछ कहूँगा, आप लोग समझ रहे हैं। तो देख सकते हैं इसका जो आंसर होगा फ्रेंड्स वो होगा ऑप्शन ए मंथर, है ना। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं उन्हीं क्वेश्चनों को इसमें शामिल करने की कोशिश किया हूँ जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, साथ में वीडियो को लाइक करते चलिए, है ना। लाइक करेंगे आप तो थोड़ा हमें भी कार्य करने में एक प्रोत्साहन सा महसूस होता है और चीज़ें और भी अच्छी तरीके से आपको बताने की कोशिश की जाती है और अच्छी से अच्छी चीज़ें ले, लेकर आपके समझ आने के थोड़ा हम लोग की भी इच्छा और भी तेज होती है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन यहाँ से देख सकते हैं फ्रेंड्स, उचित और अनुचित का ज्ञान रखने वाले वाक्यांश के लिए एक सही शब्द है, है ना। उचित और अनुचित का ज्ञान रखने वाले वाक्यांश के लिए एक सही शब्द है। तो क्या होगा फ्रेंड्स? ये होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, विवेक। जो उचित विवेक के माध्यम से, बुद्धि के माध्यम से क्या उचित है क्या अनुचित है, इसका आप जो है ज्ञान कर सकते हैं। अब बाकी आपका है, आप उचित करते हैं काम या अनुचित करते हैं, ये तो आपके चतुराई के ऊपर डिपेंड करता है, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। जो अपने कर्तव्य का निश्चय ना कर सके, क्वेश्चन है जो अपने कर्तव्य का निश्चय ना कर सके, इस वाक्य को एक शब्द में हम क्या सकते हैं? क्या कह सकते हैं? ऑप्शन नंबर आपका होगा इसमें सी, किंकर्त विमूढ़, है ना, किंकर्त व्यू विमूढ़। ओके, थोड़ा कोई वर्ड है ये, थोड़ा प्रोनाउंसिएशन इसका जो है थोड़ा हार्ड है। चलिए बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपके लिए, यहाँ से देख सकते हैं, अनेक युगों से चले आने वाले, है ना, अनेक युगों से चले आने वाले वाक्यांश के लिए एक उपयुक्त शब्द होगा। क्या होगा? यो होगा ऑप्शन सी, कालांतर, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए, सॉरी ये आपका सनातन हो सकता है, सनातन हो सकता है, उसके लिए क्षमा चाहते हैं। चलते हैं अगला क्वेश्चन। ऐसा कवि जो तत्काल रचना करता हो, ऐसा कवि जो तत्काल रचना करता हो उसके लिए एक सही शब्द होगा। तो आपका ये क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, आशु कवि। क्या होगा? आशु कवि। ओके, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। मैं आपको सभी ऑप्शन नहीं बताना उचित समझ रहा हूँ, क्योंकि इससे आपका भी टाइम वेस्ट होता है और साथ में हमारा भी, क्योंकि आप यहाँ से देख सकते हैं ये वीडियो है तो ऑन स्क्रीन आपको सब कुछ ऑप्शन दिखता है, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। स्वयंभू, बहुत बार आपके प्रतियोगी परीक्षाओं में आपसे पूछा गया है। स्वयंभू शब्द का अर्थ है क्या है? स्वयंभू शब्द का जो अर्थ है ऑप्शन नंबर बी, स्वतः उत्पन्न, जो अपने आप उत्पन्न होता है उसे हम एक वाक्य में कहते हैं स्वयंभू। अगला क्वेश्चन यूपीपीसीएस पीजी में आप देख सकते हैं, बड़ी परीक्षाओं में आपसे पूछा गया है क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, जानने की इच्छा रखने वाले को एक शब्द के क्या उसके सामने उचित होगा, है ना। तो क्या होगा? जिसको जानने की इच्छा रखता हो जो व्यक्ति, उसको हम एक शब्द में बोल सकते हैं तो वो जिज्ञासु, है ना, ऑप्शन नंबर बी जिज्ञासु। अगला क्वेश्चन, वह भाई जो अन्न माता से उत्पन्न हुआ हो कहलाता है, क्या कहलाता है? अन्न माता से, वो औरस, ऑप्शन नंबर सी पचहत्तर का औरस। अगला क्वेश्चन, अनियोदर, सॉरी ये अनियोदर होगा आपका। अगला क्वेश्चन, जिस पेड़ के पत्ते झड़ गए हों, एक शब्द इसके लिए क्या होगा? क्या होगा? अपत, है ना, अपत। R O A R O mains exam 2010 में पूछा गया क्वेश्चन है। अब अगला क्वेश्चन देख सकते हैं, तैरने की इच्छा को एक शब्द में हम क्या कह सकते हैं? तो क्या बोल सकते हैं उसको? ती, ती तिरसा, है ना, ती तिरसा। अगला क्वेश्चन, हाथी की पीठ पर रखे जाने वाले आसन के लिए एक शुद्ध शब्द होगा। हाथी की पीठ पर रखे जाने वाले आसन के लिए शुद्ध शब्द होगा, तो क्या होगा वो? हौदा, ऑप्शन बी हौदा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, जिसे प्रमाण द्वारा सिद्ध ना किया जा सके उसके लिए एक सही शब्द होगा। जिसे प्रमाण के द्वारा सिद्ध ना किया जा सके उसके लिए एक सही शब्द होगा, तो क्या होगा वो? ऑप्शन नंबर सी अप्रमेय, है ना, क्या होगा? अप्रमेय। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है आपके लिए, उपनिवेश से संबंध हो जिसका उसके लिए एक शब्द होगा। उपनिवेश से संबंध हो जिसका उसके लिए एक शब्द होगा, तो क्या होगा? औपनिवेशिक, औपनिवेशिक, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन यहां से देख सकते हैं, इनमें से एक के लिए प्रयोज्य शब्द है आज सूर्यपसा या, है ना, आसूर्यमसा जो शब्द है इसका जो है अर्थ क्या होगा? जो ये आपका दिया गया है शब्द, इसका अर्थ क्या होगा? तो क्या होगा? क्या होगा ये? ऑप्शन नंबर डी, रनिवास में कड़े पर्दे में रहने वाली स्त्री को आज सूर्य, क्योंकि वो जो है सूर्य का भी जो है दर्शन नहीं करे जो स्त्री, उसे हम बोलते हैं क्या? आसूर्य मपसया। अगला क्वेश्चन, उत्तराधिकार में प्राप्त संपत्ति के लिए एक शब्द है। उत्तराधिकार में जो प्राप्त संपत्ति होता है उसके लिए एक शब्द है रिक्त, है ना, ऑप्शन ए रिक्त। आप लोग सोच रहे होंगे धरोहर के बारे में भी हो सकता है, लेकिन बट उसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ए रिक्त। अगला क्वेश्चन, गिरा हुआ के लिए एक शब्द है, है ना, गिरा हुआ के लिए एक शब्द है तो क्या है वो? पतित, ऑप्शन नंबर ए पतित। अगला क्वेश्चन यहां से, निम्नलिखित वाक्य खंडों में से एक के लिए प्रयुक्त होने वाला शब्द स्वयं सेवक, खुद अपने का सेवक।
तो क्या होगा? स्वयं की सेवा करने वाले को हम स्वयं सेवक कहते हैं, है ना। अपनी ये देख सकते हैं आप, इस तो थोड़ा मुझसे गलती हो गई है। अपनी इच्छा से दूसरों की सेवा करने वालों को स्वयं सेवक बोला जाता है। ऑप्शन नंबर सी है ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आप देख सकते हैं यहाँ से है, कनिष्ठिका और मध्यमा के बीच अंगुली को क्या कहते हैं? तो क्या बोलते हैं उसे? Anamika. Option number D Anamika. R O A R O pre exam 2014 में क्वेश्चन आपसे पूछा जा चुका है। अगला क्वेश्चन, जिसके पेट में माँ ने रस्सी बांध दी हो उसे कहते हैं। जिसके पेट में माँ ने रस्सी बांध दी हो उसे कहते हैं, क्या बोला जाता है उसे? तो इसका होगा ऑप्शन नंबर डी दामोदर। बहुत ही अलग है, इसको आप ध्यान से देखिएगा। वीडियो को फ्रेंड्स लाइक जरूर करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर भी करें। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। पीछे पीछे चलने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा, क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी अनुगामी, जो पीछे पीछे चलते हैं। अगला क्वेश्चन, जिसका कोई कीमत ना हो सके वाक्यांश के लिए एक शब्द है। जिसका कोई कीमत ना हो सके वाक्यांश के लिए एक शब्द है, क्या होगा वो? कोई कीमत उसका ना हो सके उसको अमूल्य, है ना, अमूल्य। चला अगली क्वेश्चन देख लेते हैं। थोड़ा नपा तुला भोजन करने वाले वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द है, क्या होगा वो? मिताहारी, है ना, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, गुरु के समीप रहकर अध्ययन करने वाले के लिए एक शब्द है। गुरु के समीप रहकर अध्ययन करने वाले के लिए एक शब्द है, क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी अंतेवासी, है ना, अंतेवासी। अगला क्वेश्चन, जिसके हृदय पर आघात हुआ हो वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द होगा। जिसके हृदय पर आघात हुआ हो उसका होगा मर्माहत, ऑप्शन नंबर सी, है ना, सॉरी ये मर्माहत होगा, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, जो अपने पद से हटाया गया हो उसके लिए एक उपयुक्त शब्द होगा। हटाया गया हो, है ना, तो इसका होगा ऑप्शन नंबर डी पदच्युत। अगर उसको जो है पर, जो है एक स्तर से नीचे लाया गया होता है तो वहाँ पदोन्नति होती, पदोन्नत होता, लेकिन हटाया गया तो पदच्युत होगा, है ना। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोगों के लिए, दिशाएं जिनका वस्त्र है उन्हें कहा जाता है। दिशाएं जिनका वस्त्र है उसे कहा जाता है क्या?
दिगंबर। अगला क्वेश्चन, जिसका जन्म कन्या के गर्भ से हुआ है, जिसका जन्म कन्या के गर्भ से हुआ उसे क्या कहते हैं? तो क्या होगा फ्रेंड्स? ऑप्शन बी। क्या होगा? ऑप्शन बी कानीन, है ना। इसका जन्म कन्या के गर्भ से हुआ उसे हम कानीन बोलते हैं एक शब्द में। अगला क्वेश्चन, पेट की आग के लिए एक सही शब्द है, है ना। पेट की आग के लिए क्या होगा? वो जठराग्नि होगा। कई बार जंगल की आग को भी पूछा जाता है, दवाग्नि, है ना। अगला क्वेश्चन, पानी में बड़ ये होता है बड़गुनी। अगला क्वेश्चन, जिसके पास कुछ ना हो, है ना, जिसके पास कुछ ना हो उसके होगा ऑप्शन बी अकिंचन एक शब्द। अगला क्वेश्चन, जिसे बुलाया ना गया हो वाक्य के लिए प्रयुक्त होने वाला शब्द है, क्या होगा? अनाहूत, ऑप्शन नंबर सी अनाहूत। अगला क्वेश्चन, मोच की इच्छा रखने वाले वाक्यांश के लिए एक उपयुक्त शब्द है, मोच की इच्छा रखने वाले, तो क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी मुँह मूछू। अगला क्वेश्चन, जो स्त्री सूर्य भी ना दे सके, जैसा कि मैंने आपको बताया भी था, उसके लिए एक सही शब्द होगा क्या? आसूर्य फसया, ऑप्शन नंबर डी। जो युद्ध में स्थिर रहता है उसे क्या कहते हैं? क्या? युधिष्ठिर, है ना, ऑप्शन नंबर सी पैंतीस का। जो हमेशा रहने वाला है उसको हम क्या कहते हैं एक शब्द में, तो क्या बोलते हैं उसे? शाश्वत, जिसको कभी नाशवान नहीं, हमेशा चलता रहता है, regular. Option number B the right answer. अगला क्वेश्चन, जिस पुरुष की पत्नी साथ नहीं है वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा, है ना। जिस पुरुष की पत्नी साथ नहीं है उसके लिए एक शब्द होगा, तो क्या होगा? बी पत्निक, है ना, बी पत्निक। तो फ्रेंड्स ये आप लोगों के लिए क्वेश्चन थे जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो मोस्ट जो है मैंने कोशिश किया है जो फोर्टी क्वेश्चन जो हिंदी सेक्शन से कि आपका पूरे पूरे आपसे पूछे गए हैं इसमें और आपको बताए भी गए हैं। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें। अच्छा, आप कुछ हमारे छात्र ऐसे भी होंगे कि जिनको सिलेबस को लेकर के अभी भी गहमा-गहमी है, क्या आखिरकार जो है सिलेबस है, तो एक बार सिलेबस मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ। तो सिलेबस एक बार आप देख सकते हैं, ये सत्ताईस अगस्त को ये आ गया था अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की। आप देख सकते हैं जो प्रथम चरण की आपकी परीक्षा उसका सिलेबस देख सकते हैं आप, क्या है, हिंदी परिज्ञान और लेखन योग्यता से जो आपके साठ प्रश्न होंगे, है ना, तीस अंक, यानी एक क्वेश्चन का जो मार्क होगा वो जीरो पॉइंट फाइव जीरो होगा, है ना।
आधे नंबर का एक क्वेश्चन होगा। वहीं समान बुद्धि परीक्षा रीजनिंग से आप देख सकते हैं तीस क्वेश्चन होंगे। सामान्य जानकारी से कितने होंगे? फोर्टी क्वेश्चन, यानी कुल मिला के one thirty question, number sixty five. और समय कितना? नब्बे मिनट, डेढ़ घंटा यानी नब्बे मिनट। और माइनस मार्किंग कितनी है? पच्चीस परसेंट, है ना। तो मतलब वन फोर्थ आपकी माइनस मार्किंग है। तो ये पूरे पूरे सिलेबस को मैंने सोचा एक बार आपको बता देना ज़रूरी है। अभी जो आपका प्रथम चरण का परीक्षा होगा वस्तुनिष्ठ प्रकार की M C Q base O M R sheet पर होगा, ऑफलाइन होगा एग्जाम। तो इसको लेकर के अगर आपके मन में कोई दुविधा है तो आप एक बार सिलेबस देख लिए हैं, आपका सिलेबस में यही सब चीज़ें आने वाली हैं, है ना। तो बिल्कुल भी आप तैयार रहिए। तो ठीक है मित्रों, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।